ध्यान से देखिएगा। अगर हमारे पास एक यूनिफॉर्मली चार्ज्ड Spherical Shell है, अगर हमारे पास एक यूनिफॉर्मली चार्ज्ड Spherical Shell है, ये थ्री डी है। अब फोटो में तो मैं रिंग भी ऐसे ही बनाऊंगा, शेल भी ऐसे ही बनाऊंगा, तो कंफ्यूज मत हो जाना, रिंग नहीं है ये, शेल है, चारों तरफ से घिरी हुई। यूनिफॉर्मली चार्ज Spherical Shell है, यूनिफॉर्मली चार्ज है, चार्ज क्यू है, रेडियस आर है, रेडियस आर है। यूनिफॉर्मली, ये न्यूटन ने प्रूव किया था, न्यूटन का फॉर्मूला है, इसे कहते हैं Shell Theorem। न्यूटन ने कहा कि अगर यूनिफॉर्मली चार्ज्ड, उन्होंने ग्रेविटी के लिए दिया था, हम यहां पर चार्ज के लिए कर रहे हैं। यूनिफॉर्मली चार्ज शेल के अंदर हर पॉइंट पर Electric Field जीरो होती है, हर पॉइंट पर Electric Field जीरो होती है। कैसे प्रूव किया था? बड़ा इंटेलिजेंट अप्रोच था उनका, उसके गॉस लॉ फॉस लॉ से नहीं किया था, उनका बड़ा इंटेलिजेंट अप्रोच था। कहा कि you choose any point P here, आप यहां पर कोई भी पॉइंट पी चूज कर लीजिए, इस पी पॉइंट से आप अरबों खरबों लाइनें खींचिए, इस पी पॉइंट से आप अरबों खरबों लाइनें खींचिए, मैं सारी तो नहीं खींच सकता, पर ऐसे ही उन्होंने कहा कि आप जितनी लाइनें खींच सकते हैं पी पॉइंट से उतनी लाइनें आप खींचिए, सारी लाइनें, इनफाइनाइट लाइनें आप खींच दीजिए, ये पी पॉइंट से। अब उन्होंने कहा इस पी पॉइंट पर Electric Field मुझे निकालनी है। उन्होंने कहा कि अगर पी पॉइंट पे देखें Electric Field निकालनी है तो यहां पर एक छोटा सा एलिमेंट है और उसी के सामने जब आपने पी पॉइंट पर ऐसे खींचा है तो यहां पर भी उसी के करस्पॉन्डिंग एक छोटा सा एलिमेंट है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको? एलिमेंट दिखा आपको, क्या बोला उन्होंने? उन्होंने जो एलिमेंट दिखाया वो एक एलिमेंट ये है और एक बड़े बड़ा दिख रहा है, पर वो खरबों अरबों लाइनों में सब एलिमेंट छोटे छोटे हैं। उन्होंने कहा you can treat these two element as a point charge, इन एलिमेंट्स को पॉइंट चार्ज की तरह ट्रीट कर सकते हैं। तो अगर इस एलिमेंट का चार्ज डी क्यू वन है, इस एलिमेंट का चार्ज डी क्यू वन है और उसकी यहां से दूरी जो है वो आर वन है, और इस एलिमेंट का पॉइंट चार्ज अगर डी क्यू टू है और यहां से जो दूरी है वो आर टू है, मेरी बात समझने की कोशिश करिएगा। तो उन्होंने कहा इस एलिमेंट का पी पॉइंट पर Electric Field इधर की तरफ होगी, इधर की तरफ होगी K D Q one by R one square, और दूसरे एलिमेंट की अपोजिट होगी कितनी, minus K D Q two upon R two square.
तो ये इन दोनों के कारण Electric Field होगी पी पॉइंट पर। क्या सही बोला इन्होंने? ये पी पॉइंट पर Electric Field किसके कारण है? इन दोनों के कारण, इन दोनों एलिमेंट के कारण पी पॉइंट पर ये Electric Field है। पक्का दिखा हमको। अब उन्होंने कहा कि अब डी क्यू वन सोचते हैं कितना। उन्होंने कहा कि ज्योमेट्री वाइज ये शेप जो होगा वैसा ही शेप ये होगा, लेकिन इसकी ये पूरा डायग्राम और वो पूरा डायग्राम सिमिलर है। अरे चेक करिए, क्या ये, ये डाय इधर की तरफ जो भी शेप आएगा ऐसा बन के तिरछा मिर्चा गुचुर मुचुर जो भी आया और इधर भी जो आया, क्या ये ऐसे ऐसे गए हैं? तो क्या ये दोनों डायग्राम सिमिलर हैं? अगर वो दोनों डायग्राम सिमिलर हैं तो उनकी सारी रेशियो एक जैसा होगा। अगर ये बहुत ध्यान, उसने कहा कि इसकी यहां से दूरी अगर आर वन है और इसकी यहां से दूरी आर टू है, तो इस वाले सरफेस जो इस डायग्राम यहां पर मेरा जो एलिमेंट है इसकी हर डायमेंशन जो होगी इसकी वैसी ही एक डायमेंशन होगी, लेकिन इसकी बड़ी होगी उसकी छोटी होगी, नहीं बड़ी होगी उससे। उसने कहा कि अगर इसकी ए की बी होगी तो ए बाई बी और R one by R two बराबर होंगे। क्यों? सिमिलर है। नहीं समझ में आया आपके? क्या बोला उस आदमी ने? बहुत इंटेलिजेंट था, बहुत शानदार सोच थी है। उसने कहा इसका एलिमेंट का जो ए लेंथ, कोई भी लेंथ ले लो, ऐसे एक यहाँ पे लेंथ मान लो, तो ऐसी फोटो उसमें भी एक छोटी सी लेंथ बनेगी, और ये सब कुछ सिमिलर है इस फोटो के, तो अगर इसकी लंबाइयों का ratio R one is to R two है तो इसका भी ratio R one is to R two होगा, पक्का। तो उसने कहा इसमें कोई भी डायमेंशन मैं बनाऊं उसका डायमेंशन का रेशियो जो होगा वो R one is to R two के बराबर होगा। मैंने कहा बिल्कुल सही। उसने कहा आप इसका एरिया देखते हैं। उसने कहा इसका एरिया का कुछ फॉर्मूला बनेगा, मुझे नहीं पता क्योंकि शेप दिखने लगा अजीब सा गजब अजीब सा शेप है इसका, मुझे पता नहीं, लेकिन जो भी फॉर्मूला बनेगा वो आएगा C some constant into length into length. अरे डायमेंशनली तो यही आएगा ना, हो जाता कि सर्कल होता तो पाई आर स्क्वायर आता, रेक्टेंगल होता तो one into L into B आता। अरे समझ में आ रहा है मेरी बात? कुछ भी फॉर्मूला बने एरिया का, फॉर्मूला तो बनेगा some constant into length into length, पक्का। तो इसका जो फॉर्मूला बनेगा, इसका सम कोई फॉर्मूला बनेगा some constant into L one into B one type का। अरे चेक, उसका एरिया जो बनेगा वो सब सब कांस्टेंट तो सेम ही रहेगा, क्योंकि शेप फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, लेकिन एल वन की जगह एल टू होगा, बी वन की जगह बी टू होगा। अरे चेक करिए, जो एल वन ऐसा होगा तो उसकी जगह वहां पे एल टू होगा, या अगर बी वन होगा तो वहां पे बी टू होगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो उसने कहा कि इसका एरिया इस, इस, इसका एरिया इतना होगा, इसका एरिया इतना होगा। उसने कहा इसका एरिया इतना है, उसका एरिया उतना है, तो D Q one is sigma times C L one B one होगा।
अरे चेक करिए। और dQ2 is sigma times इतना होगा, तो इस बात से dQ1 बाई dQ2 की वैल्यू अगर मैं निकालूँगा तो sigma sigma cancel, T cancel, L1 by L2, B1 by B2, पर L1 by L2 is R1 by R2 और B1 by B2 is also, तो it must be equal to R1 square by R2 square. इसका मतलब है dQ1 by R1 square की value dQ2 by R2 square की वैल्यू के बराबर होगी। इसका मतलब इन दोनों की नेट Electric Field उस पॉइंट पे जीरो होगी, क्योंकि Electric Field है K D Q one by R one square minus K D Q two by R two square. इसका मतलब इन दोनों की Electric Field कैंसिल यहां पे हो गई है, तो बाकी हर से पेयर में सबकी कैंसिल होगी। तो net Electric Field P point general point लिया है मैंने, तो उसकी नेट Electric Field कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। ये इन्होंने प्रूव किया था, इसका नाम था Shell Theorem. क्लियर है क्या मेरी बात? मुद्दा <clears throat> उतार लीजिए जितना उतार सके। इंपॉर्टेंट चीज है, डेरिवेशन तो मैंने करा दिया, पर असली चीज ये है कि अंदर के हर पॉइंट की Electric Field जीरो होती है, जो याद रखना है सवाल जिस पे, पर फिर भी खुद से सोच के अगर आप एक बार लिखेंगे तो अच्छा लगेगा आपको। कैसे सोचा इस आदमी ने, सोचेंगे तो सोचने से ही दिमाग बढ़ेगा। अच्छा एक और बात, ये आप घर पे ट्राई करिएगा। ये दूसरी बात, अगर एक शेल यहां पे दी हुई है, इसके कारण यहां पर आर दूरी पर Electric Field निकालनी है, ये शेल दी हुई है, वही यूनिफॉर्मली चार्ज। आपको किसका फॉर्मूला पता है? पॉइंट चार्ज का, और किसका? डिस्क का, और किसका? रिंग का। तो क्या आप ये देख सकते हैं कि देयर आर मल्टीपल रिंग्स, रिंग्स दिख रहा है? तो अगर हर रिंग के कारण वहां पे Electric Field निकालेंगे और इंटीग्रेट कर देंगे तो क्या वहां की नेट Electric Field आ जाएगी? तो एक बार घर पे हाथ चला के इंटीग्रेशन कर लेना, घर पे हाथ चला के कर लेना इंटीग्रेशन की Electric Field कितनी आ रही है। हम तो सीधे Shell Theorem लिख रहे हैं, पर ये आप ट्राई जरूर कर लेना। एलिमेंट कैसे लेना है, इसमें याद है शेल है, यहाँ पे मटेरियल थीटा पे डी थीटा लेना पड़ेगा, तिरछा है, सरफेस तिरछी है, ठीक है, लिख लीजिए आप, आप तो काम की थ्योरम लिख लीजिए, मन करे तो प्रूव करेगा, पर मेरा रिक्वेस्ट है कि कर लेंगे तो हाथ चल जाएगा। आप तो Shell Theorem लिखिए। Due to a uniformly charged spherical shell, due to a uniformly charged spherical shell, electric field will be zero Everywhere inside the shell. Electric, due to a uniformly charged spherical shell, electric field will be zero inside the spherical shell. Everywhere inside the spherical shell. Electric field will be zero everywhere inside the spherical shell. And for outside, and for outside, outside, you can, you can assume a point charge. For outside, you can assume a point charge kept at center in place of shell.